तो आप में से जो लोग Auto Infotech को बहुत दिनों से फॉलो कर रहे हैं उन्हें ये पता होगा कि हमारे पास अमेज ही नहीं है, उसके अलावा अर्टिगा, ऑरा, डिज़ायर बहुत सारी गाड़ियां हैं, क्योंकि चाचा जी जो, जो हैं उनका टैक्सी का बिजनेस है, लेकिन पर्सनल यूज़ के लिए हम अर्टिगा को यूज़ करते हैं। दो साल पहले मैंने इसका एक रिव्यू वीडियो भी डाला था जिसमें मैंने आपको बताया था कि इसकी अच्छाइयाँ बुराइयाँ सब कुछ मतलब एकदम डिटेल में बताई थी। आज ये गाड़ी लगभग पिचासी हज़ार किलोमीटर चल चुकी है, मैं कहूँ तो उससे दो तीन सौ किलोमीटर ज़्यादा भी। आपको मैं वीडियो में दिखा भी दूंगा कि हाँ कितनी चल गई है। तो आज ये गाड़ी पिचासी हज़ार चलने के बाद कैसा परफॉर्म कर रही है उसी की बात करेंगे, अगर आप एक ERTIGA CNG लेने का प्लान कर रहे हैं तो। नमस्कार देवियों और सज्जनों, मैं हूं अजय मिश्रा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Auto Infotech. तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं, जहां आज हम बात करेंगे अर्टिगा के positives और negatives पिचासी हज़ार किलोमीटर के बाद। Let's go. अब वीडियो को शुरू करने के पहले मैं बता दूं कि भाई की शादी थी, हम लोग आए हैं अपने गांव। ये मेरे गांव के पीछे का कुछ इलाका है, यहाँ पर हमारी दादी आप देख रहे होंगे उपली कंडे वगैरह पाथ रही हैं। उसी के बीच में मैं आपको शुरुआत करता हूँ अर्टिगा के पॉजिटिव से। सबसे पहला जो पॉजिटिव है वो है इसका एवर लविंग डिज़ाइन। देखिए इसका जो ये डिज़ाइन है एमपीवी का, हालांकि इसमें कोई ज़्यादा विशेष कुछ होता नहीं है, लेकिन मुझे ये जो डिज़ाइन है ये हमेशा से ऐसे लगता है कि इससे आपको प्यार ही होगा। आपको ये गाड़ी कभी भी देखने में ख़राब नहीं लगेगी, आप चाहे इसे जितने भी दिन रखें ये आपको पुरानी नहीं लगेगी। तो ये इसका पहला पॉजिटिव लगता है मुझे। बात करूँ इसके दूसरे पॉजिटिव की तो वो है कि ये एक सेवन सीटर है। देखिए हम जैसे लोग जिनके परिवार बड़े हैं, जो एक साथ घूमना फिरना पसंद करते हैं, उनके लिए ये गाड़ियाँ बहुत ही कारगर साबित होती हैं। देखिए यूजुअली जो सेवन सीटर्स हैं वो बीस लाख के ऊपर जाती हैं। ये गाड़ी आपको बड़े आराम से तेरह लाख के आसपास मिल जाएगी, वो भी सीएनजी के साथ। तो इस हिसाब से ये गाड़ी जो है आपकी फैमिली की बहुत अच्छी पसंद हो सकती है, पहली पसंद हो सकती है मैं कहूँ तो, अगर आपको एक सेवन सीटर जेन्युइनली चाहिए तो। बात करूँ इसके तीसरे पॉजिटिव की तो इसका तीसरा पॉजिटिव है इसका प्राइस। देखिए पॉइंट नंबर टू में मैं ऑलरेडी बता चुका था कि इसका प्राइस जो है आपको तेरह लाख में आपको ये लगभग फुल गाड़ी ऑन रोड मिल जाती है विद सीएनजी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि दूसरे जो कंपटीशन है जहाँ पे सेवन सीटर्स हैं वो लगभग आपको यही गाड़ियाँ बीस बीस लाख पच्चीस पच्चीस लाख में देती हैं। हाँ मैं ये जानता हूँ कि उनमें फीचर्स भी ज़्यादा मिलते हैं, उनकी सेफ्टी भी बेहतर है, बट उसे अगर दरकिनार कर दिया जाए और अगर हमें सिर्फ फैमिली को लेके सात जनों को बिठा के चलना है तो ये गाड़ी काफ़ी कारगर साबित होगी। बात करो इसके चौथे पॉजिटिव की तो वो है कि ये प्रैक्टिकल सेवन सीटर है। देखिए बहुत सारी सेवन सीटर हैं जो इससे बड़ी हैं, इससे लंबी हैं, लेकिन उनमें अगर आप घूम फिर के स्पेस देखेंगे तो वो लगभग इतना ही रहता है। देखिए आप इसे अब इनोवा से कंपेयर मत कीजिएगा, क्योंकि 2.5 Ertiga is equal to one Innova, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ तो नहीं मिलने वाली, लेकिन प्रैक्टिकल सेवन सीटर है। थर्ड रो में दो बच्चे बिठाने हैं, मिडिल रो में तीन एडल्ट बिठाने हैं और आगे दो एडल्ट बिठाने हैं तो आपको कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। उसके अलावा भी आपको लगभग 210 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जिसमें आप अपने छोटे मोटे हैंडबैग्स वगैरह भी रख सकते हैं। बात करूँ इसके पांचवें पॉजिटिव की तो वो है इसकी माइलेज। देखिए 1500 सीसी का आपको इसमें इंजन मिलता है, जो कि आपको सियाज में भी मिलता है, ब्रेजा में भी देखने को मिलता है। 103 bhp पावर वो देता है, बट इसे ट्यून करके 92 bhp पे कर रखा है, वो चीज़ अलग है। लेकिन उसके अलावा इसकी माइलेज जो है, अगर मैं पेट्रोल में बात करूं, आप हाईवेज़ पे इसे लेके जाइए, आपको 13-14 का माइलेज बड़े आराम से दे देगी। और सीएनजी मैंने टेस्ट की हुई है और इसकी माइलेज भी टेस्ट करके देखी थी, उसमें ये गाड़ी आपको 23-24 का माइलेज बड़े आराम से देती है। सात लोगों को बिठाने के बाद, लगेज होने के बाद, अगर आपको एक गाड़ी 24 का माइलेज सीएनजी में दे रही है तो आप उसके फ़ैन होने ही वाले हैं। बात करूँ इसके छठे पॉजिटिव की तो वो है इसका ग्राउंड क्लियरेंस। देखिए, गांव में मैं खड़ा हूँ, हम लोग गांव आए हैं, बारात लेके जहाँ गए थे वहाँ पे बहुत तगड़ी कंस्ट्रक्शन चल रही थी रोड्स की, बहुत बुरी हालत थी। उसके बाद भी ये गाड़ी कहीं से भी रोड पे या पॉट होल्स में जाके ज़मीन से नहीं लगी। तो ये जो है इसका एक एडेड पॉजिटिव है, इसमें कोई डाउट वाली बात। अगर आप सोच रहे हैं बोलेरो लेने की गांव में तो आप इस गाड़ी को भी कंसिडर कर सकते हैं, अगर आप बजट को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं, क्योंकि ये आपको कंफर्ट भी ज़्यादा देगी और माइलेज और फीचर्स भी ज़्यादा देगी। बात करूँ इसके छठे पॉजिटिव की तो वो है इसके सस्पेंशन। देखिए, हो सकता है आपकी राय इसमें अलग हो, लेकिन मेरे को इसके जो सस्पेंशन है वो बहुत ही अच्छे और वेल ट्यून्ड लगते हैं, क्योंकि ये गाड़ी जो है आपको बड़े-बड़े पॉट होल से भी बड़े आराम से निकाल देगी। हाई स्पीड्स पे भी स्टेबिलिटी इसकी अच्छी खासी रहती है। हाँ, ये मान सकता हूँ मैं कि हल्की स्पीड्स पे आपको इसमें बम्प्स जो हैं वो ज़्यादा महसूस होंगे। उसका कारण है ये सीएनजी सिलेंडर जो कि इसके पीछे रखा हुआ है, जिसकी वजह से इसे थोड़ा स्टिफ ट्यून किया जाता है। तो उसके अलावा मेरे को नहीं लगता कि आपको इस गाड़ी में कहीं से भी कोई दिक्कत आने वाली है। हम नोएडा से लखनऊ, लखनऊ से नोएडा पता नहीं कितनी बार आ चुके हैं और जा चुके हैं इस गाड़ी में, और हमें कहीं से कोई दिक्कत नहीं आई कभी। बात करूँ इसके आठवें पॉजिटिव की तो वो है इसकी स्टीयरिंग, क्लच और गियर बॉक्स। देखिए, स्टीयरिंग जो है इसका सुपर लाइट है, बढ़िया वेट है अगर आप हाई स्पीड्स पे चलते हैं तो। गियर बॉक्स जो है बहुत ही क्रिस्प है, बहुत ही लाइट है, आपको छोटे-छोटे थ्रोज मिलते हैं और उसकी वजह से आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। और बात करूं इसके क्लच की तो वो भी सुपर लाइट है, आपको महसूस भी नहीं होगा कि आप इतनी बड़ी गाड़ी चला रहे हैं। बात करें इसके अगले पॉजिटिव की तो वो है इसकी मेंटेनेंस। देखिए जी, इस गाड़ी को मेंटेन करना आपके लिए मेंटेन करने जैसा होगा जैसे आप ब्रेजा करते हैं, जैसे आप डिज़ायर करते हैं, थोड़ा बहुत ही अंतर आएगा। आपको शोरूम पे इसकी सर्विस जो है वो पाँच से छः हज़ार रुपये में बड़े आराम से होके मिल जाएगी, तो उसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने होने वाली कि आप इतनी बड़ी गाड़ी मेंटेन कर रहे हैं और आपको कहीं ज़्यादा खर्चे ना करने पड़े, जैसा कि अदर ब्रांड्स में होता है। अब ये चैनल है ही अनबायस, तो इसमें पॉजिटिव्स के साथ साथ नेगेटिव्स की भी बात होगी। तो पहले नेगेटिव की अगर बात करूं तो वो है इस गाड़ी की इमेज। देखिए, हालांकि इस बात से कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी इस गाड़ी की, मैं कहूँ अर्टिगा की जो इमेज है वो एक टैक्सी वाली हो चुकी है। तो बहुत से लोग जब गाड़ी लेने की सोचते हैं तो उनके दिमाग पे ये हिट होता है कि यार ये तो टैक्सी जैसी गाड़ी है, जिसकी वजह से वो लोग एक्सएल सिक्स की तरफ स्विच होते हैं, जहां पर उन्हें एक सीट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो देखिए, आपके बजट में अगर गाड़ी है और आपको अपनी सहूलियत के हिसाब से देखनी है तो आप इस गाड़ी को ले ज़रूर सकते हैं। अब वो ठीक है कि इसकी इमेज टैक्सी वाली है, सफ़ेद नंबर प्लेट देख के हर कोई समझ जाता है कि ये गाड़ी टैक्सी में नहीं चल रही। दूसरा इस गाड़ी का जो मुझे नेगेटिव लगता है वो है इसकी फिट एंड फिनिश। देखिए, गाड़ी जो है वो बहुत ही अच्छी है, कम दाम में आती है, उसके साथ कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो इन्होंने भी जो हर जगह आप देखेंगे तो प्लास्टिक जो है वो चीप क्वालिटी सा, मतलब हल्का प्लास्टिक लगता है, वैसा यूज़ किया है। और ऐसा नहीं है कि बाकी गाड़ियों में बहुत अलग क्वालिटी का यूज़ होता है, बट हाँ, मतलब जिस सेगमेंट की ये गाड़ी है मुझे लगता था कि इसकी प्लास्टिक क्वालिटी थोड़ी अच्छी हो सकती थी। अब बात करूँ इसके तीसरे नेगेटिव की, तो वो मुझे पर्सनली फील होता है, आप लोग बताइएगा अगर आपको ऐसा है, कि मुझे जो इसका हेडलाइट का थ्रो वगैरह है वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं लगता है। मतलब अगर हम एक्सप्रेस वेस वगैरह पे जा रहे हैं जहाँ पे हमारी स्पीड ज़्यादा हैं, तो इस हिसाब से इसकी जो हेडलाइट का थ्रो है वो उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे लगता नहीं है पर्सनली। अगर बात करूँ इसके चौथे नेगेटिव की, तो वो है इसका वेटिंग पीरियड। इस वेटिंग पीरियड की आड़ में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। इस वेटिंग पीरियड की आड़ में इतना ज़्यादा स्कैम हो रहा है शोरूम्स की तरफ से, जिसे मुझे लगता है मारुति को एड्रेस करना चाहिए। देखिए, अगर आपकी डिमांड ज़्यादा है तो आपकी सप्लाईज भी उसी हिसाब से होनी चाहिए। आप तो बेईमानी कर नहीं रहे, तो बाकी लोग क्यों आ रहे हैं और क्यों बीच में फलान मार रहे हैं और अस्सी अस्सी हज़ार, चालीस चालीस हज़ार बीच में घूस खा रहे हैं, कमीशन खा रहे हैं, उस पर काम करने की ज़रूरत है मुझे लगता है। और बात करो इसके पांचवें और आखिरी नेगेटिव की, जो मुझे लगता है वो है कि इसका इंजन जो है थोड़ा सा अंडर पावर्ड लगता है मुझे कभी-कभी। देखिए, सीएनजी सिलेंडर है, ट्यून किया गया है कंपनी की तरफ से, जिससे कि सीएनजी और पेट्रोल में जब हम स्विच करते हैं तो ज़्यादा चेंजेस पता ना चले, ज़्यादा अंतर ना पता चले पावर में। लेकिन उसकी वजह से होता यह है कि कभी-कभी ये गाड़ी जो है सीएनजी में या पेट्रोल में थोड़ी अंडर पावर्ड लगती है। और मुझे लगता है कि कोई ये इतना बड़ा फेल नहीं है कंपनी की तरफ से, क्योंकि चीज़ों को मैनेज करने के लिए उन्हें ऐसा करना पड़ता है। अर्टिगा आप जानते ही हैं टैक्सीज में चलती है, पहाड़ों पर भी जाती है, लोगों को कोई दिक्कत नहीं आती, तो ये भी कहीं ना कहीं मैनेज कर ले जाएगी, क्योंकि हम लोग इसे पिचासी हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा चला चुके हैं और काफ़ी खुश हैं। तो यही था ऑल एंड ऑल आज की इस वीडियो में। आशा करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर हो सके तो आपके अपने यूट्यूब चैनल Auto Infotech को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जाते जाते फिर से वही एक बात कहूँगा कि जो देश के साथ खड़े हैं उनके साथ खड़े रहिए। जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।